Hey what's up guys, Anuj welcome to DSA1 course. और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं topological sorting के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है ये। बेसिकली ग्राफ को, एक डायरेक्टेड ग्राफ को आप लोगों को इस तरीके से एक लीनियर फॉर्म में लिख देना है सच that अगर कोई एज है यू से v, for every vertex, for any edge u to v, u appears before v। इस तरीके से अगर आप लोगों ने एक लीनियर फॉर्म में लिख दिया एक ग्राफ को, तो आप उसे कहते हो उसकी topological sort. और एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि जैसे नंबर्स के अंदर आप लोग sorting करते हो तो एक ही ऑर्डरिंग होती है, लेकिन यहाँ पर अलग अलग टाइप की ऑर्डरिंग भी topological sorting मानी जा सकती है। वो कैसे होंगी मैं बताता हूँ आपको। तो इसके लिए topological sorting एक क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, मैं लिखता हूँ यहाँ पे। तो एक पॉसिबल topological sort ये हो सकता है, इसके अंदर आप देख सकते हो कि कोई भी एज अगर है तो उस एज के अंदर you to we अगर एज है तो यू पहले आ रहा होगा, वी बाद में आ रहा होगा। किसी भी एज को आप देख सकते हो, जैसे टू से वन एज को देखते हैं तो टू पहले आ रहा होगा, वन बाद में आ रहा होगा, फर्क नहीं पड़ता, वन यहाँ भी आ सकता है, यहाँ भी आ सकता है। वन से फोर अगर एज है तो वन पहले आ रहा है, फोर बाद में आ रहा है। फाइव से फोर अगर एज है तो फाइव पहले आ रहा है, फोर बाद में आ रहा है। जीरो से थ्री अगर एज है तो जीरो पहले आ रहा है, थ्री बाद में आ रहा है। इस तरीके से आप लोग इसे सॉर्ट कर सकते हो। और आप इसके अंदर इसके अलावा कुछ और topological sorting भी निकाल सकते हो। जरा मैं लिखता हूँ यहाँ पे, जैसे अगर आप चाहो तो फाइव को पहले लिख सकते हो, राइट। तो एक पॉसिबल topological ordering ये भी हो सकती है इसके अंदर। आप लोग देख रहे हो अभी भी सब कुछ सेटिस्फाई हो रहा है। फाइव से फोर अगर एज है तो फाइव पहले आ रहा है, फोर बाद में आ रहा है। टू से वन एज है तो टू पहले वन बाद में आ रहा है। आप लोग चेक कर सकते हो हर एज के लिए ये सेटिस्फाई करेगा। तो these both are valid topological ordering. अब इनका फायदा क्या होता है, topological order, topological sort करने से फायदा क्या होता है? तो बेसिकली आप इस तरीके से समझ सकते हो कि ये जो वर्टिसेस हैं ये कुछ जॉब हो सकते हैं, कुछ प्रोसेसेस हो सकती हैं, और ये जो एजेस हैं ये कुछ डिपेंडेंसी हैं। इसका मतलब ये कि अगर टू से वन के ऊपर कोई एज है तो टू की डिपेंडेंसी है वन के ऊपर, ठीक है। तो अगर वन को खत्म होना तो वन को पहले टू को खत्म करना पड़ेगा, उसके बाद ही वन स्टार्ट हो सकता है। तो अगर आप लोगों को इस तरीके से एक ऑर्डरिंग दे रखी है जिसके अंदर कुछ कुछ डिपेंडेंसी दे रखी है जॉब के ऊपर, तो आप चाहते हो कि जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा लोग डिपेंडेंट है पहले उस काम को खत्म करो, और जिसके ऊपर कोई भी डिपेंडेंट नहीं है उसको हमको आप सबसे लास्ट में खत्म करो। इस तरीके से आप लोग ऑर्डरिंग चाहते हो, तो इस तरीके से आप लोग उन काम को फिनिश कर सकते हो। जैसे आप लोग चाहो तो पहले फाइव को फिनिश कर दो, देन जीरो को फिनिश कर दो, उसके बाद आप लोग टू को स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि टू को फिनिश करने से पहले जीरो को फिनिश, फिनिश होना जरूरी है। तो इस तरीके से ये topological ordering जो है वो इस काम में हेल्प करती है और हमारी ऑपरेटिंग सिस्टम्स के अंदर हम बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं इनको, ठीक है। अब जरा इस वाले ग्राफ के लिए समझते हैं। ये वाला ग्राफ भी पहले देखो डायरेक्टेड और एसाइक्लिक ग्राफ होना चाहिए, तो डायरेक्टेड ग्राफ तो है, साथ में एसाइक्लिक भी है क्योंकि इसके अंदर कोई भी एज, कोई भी साइकिल प्रेजेंट नहीं है। अब इसके लिए अगर हम निकालने का ट्राई करें तो पहले आप लोग यहाँ पे पॉज करो और खुद निकालने का ट्राई करो, फिर मैं यहाँ पे कुछ लिखता हूँ। तो यहाँ पर ये कुछ वैलिड topological ऑर्डरिंग्स है, यहाँ पे आप लोग खुद भी निकाल सकते हो। तो इस तरीके से हमारी topological ordering काम करती है। अब इसे हम निकाल कैसे सकते हैं, इसको निकालने के लिए काफ़ी तरीके होते हैं। हम दो तरीके की बात करने वाले हैं। पहले इस वीडियो में बात करेंगे हम DFS बेस्ड अप्रोच की, उसके बाद हम बीएफएस बेस्ड अप्रोच की भी बात कर रहे होंगे। DFS बेस्ड अप्रोच के अंदर हम प्रॉपर DFS ही लगाने वाले हैं। हम ऑलरेडी DFS देख चुके हैं ग्राफ के अंदर कैसे लगता है। उसके बाद हम बस एक स्टैक यूज कर रहे होंगे, जिस स्टैक के अंदर हम एलिमेंट्स को डाल रहे होंगे, उस ऑर्डर में डाल रहे होंगे कि सबसे नीचे स्टैक के सबसे नीचे वो एलिमेंट रहने वाला है जिसके ऊपर किसी की भी डिपेंडेंसी नहीं है, और सबसे ऊपर स्टैक में वो एलिमेंट रहेगा जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा एलिमेंट्स की डिपेंडेंसी है, ठीक है। इस ऑर्डर में अगर हम लोग स्टैक को फिल कर दिया तो उसके बाद आप लोग स्टैक में से बस एलिमेंट को बाहर निकाल दो और प्रिंट कर दो, तो वो आप लोगों की topological sorting बन जाएगी। किस तरीके से काम होने वाला है जरा समझते हैं।
तो ये हमारा स्टैक रहने वाला है जिसकी हेल्प से हम topological sorting निकालने वाले हैं। DFS हम करने वाले हैं। DFS आप किसी भी नोड से स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन हमने कोड में देखा है हम जीरो से स्टार्ट कर रहे होते हैं, फॉर लूप चलाते हैं और हम चेक करते हैं कि अगर कोई नोड विजिटेड नहीं है तो वहां से DFS चलाना स्टार्ट कर दो। बाकी जरूरी नहीं आप किसी भी नोड से DFS चलाना स्टार्ट कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। हम सिंप्लिसिटी के लिए जीरो से चलाते हैं और एक फॉर लूप बना के रखेंगे। तो जीरो विजिटेड नहीं है तो जीरो को विजिटेड मार्क कर दो पहले तो ट्रू, और यहाँ से DFS कॉल करा दो, ठीक है। तो हम लिखेंगे पहले DFS जीरो, क्योंकि पहले DFS जीरो कॉल होगा और DFS जीरो कॉल हो गया तो जीरो से आप कौन से एलिमेंट कनेक्टेड हैं, तो पहला एलिमेंट है थ्री और टू। तो पहले हम जाते हैं टू के पास, ठीक है, किसी पे भी जा सकते हैं, हम DFS टू कॉल करेंगे यहाँ से। ये हमारी नॉर्मल DFS की कॉल्स हैं यार, तो अगर आप लोगों ने DFS की वीडियोस नहीं देखी तो पहले वो देखो, तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। DFS जीरो से हम DFS टू पे गए, उसके बाद इसको भी हमने ट्रू मार्क कर दिया। अब हम टू के पेरेंट किसी चिल्ड्रन पे जाएंगे जो विजिटेड नहीं है, तो टू से आप थ्री पे आ सकते हो, तो हम यहाँ से DFS थ्री कॉल करेंगे। उसके बाद DFS थ्री से हम कहाँ जा सकते हैं, तो DFS थ्री से हम सिर्फ वन पे जा सकते हैं, तो हम यहाँ से DFS वन कॉल करा देंगे। फिर हम DFS वन से कहाँ जा सकते हैं, तो DFS वन से हम सिर्फ DFS फोर पे आ सकते हैं, तो हमने यहाँ से DFS फोर कॉल करा दिया। आप बोलोगे स्टैक का काम कब आएगा? स्टैक का काम तब आएगा जब आप लोगों का एक जगह का एक नोड का पूरा का पूरा DFS कॉल हो चुका है, उसके बाद आप लोग उस एलिमेंट को इस स्टैक में डाल रहे होगे, सो that उस एलिमेंट के ऊपर किसी की भी डिपेंडेंसी ना रहे, ठीक है। इसी हिसाब से हमें पता चला कि हाँ ये एलिमेंट जो लास्ट में डाल रहा है उसके ऊपर किसी की भी डिपेंडेंसी नहीं है। समझते हैं कैसे? DFS फोर के बाद आप लोग कहीं नहीं आ सकते क्योंकि DFS फोर के बाद सारे सारे एलिमेंट ट्रैवर्स हो चुके हैं। तो जब आप लोग वापस जा रहे होगे DFS फोर से DFS वन की तरफ, तो आप इस फोर एलिमेंट को स्टैक पर डाल दोगे और आप कहोगे ये कि हाँ ये जो फोर है इसके ऊपर किसी की भी डिपेंडेंसी नहीं है और ये सबसे नीचे आ चुका है। अब हम DFS फोर से वापस DFS वन पे आ गए हैं। अब DFS वन से कहीं और हम जा नहीं सकते, तो DFS वन से भी बैक ट्रैक करेंगे, DFS थ्री पे जाएंगे और इस वन को भी डाल देंगे। हम बोलेंगे ठीक है वन के भी हमने सारे एलिमेंट ट्रेवर्स कर लिया है। अब DFS थ्री पे आ गए, DFS थ्री से भी हम कहीं और नहीं जा सकते, तो DFS थ्री से हम DFS टू पे वापस जाएंगे और इस थ्री को भी हम स्टैक में डाल देंगे, ठीक है। अब DFS थ्री से, अब सॉरी, अब DFS टू पे आ गए हम। अब DFS टू से कहीं और जा सकते हैं क्या? तो DFS टू से भी कहीं और नहीं जा सकते, तो DFS टू से हम जाने के आएंगे DFS जीरो पे और इस टू को भी हम डाल देंगे स्टैक के अंदर। उसके बाद हम जीरो से वापस निकल जाएंगे, पूरा का पूरा बाहर निकल जाएंगे और इस जीरो को भी डाल देंगे हम अपने इस स्टैक के अंदर, राइट। अभी तक हमारे कौन कौन से नोड विजिट हो चुके हैं, तो ये नोड विजिट हो गई, ये नोड विजिट हो गई और ये नोड विजिट हो गई, ठीक है। अभी सिर्फ हमारी फाइव वाली नोड है जो अभी विजिट नहीं हुई है। तो जब हम DFS के अंदर अपना फॉर लूप दोबारा से चलाएंगे तो हम देखेंगे कि कौन सी वाली नोड अभी तक विजिटेड नहीं है। तो वन विजिट हो चुकी है, टू विजिट हो चुके हैं, थ्री विजिट हो चुकी है, फोर विजिट हो चुकी है, फाइव विजिट नहीं हुई है, तो DFS फाइव हम कॉल करा देंगे। तो एक अलग DFS कॉल होगा DFS फाइव, और DFS फाइव से आप लोग फोर पे आ सकते हो, लेकिन फोर विजिटेड है तो फोर पे DFS कॉल नहीं कराओगे। वन पे भी जा सकते हो लेकिन वन पे भी विजिटेड है तो वन के लिए कॉल नहीं कराओगे, तो आप DFS फाइव से भी वापस निकल जाओगे। और जब वापस निकलोगे तो फाइव को भी आप लोग स्टैक में डाल दोगे।
राइट। तो इस तरीके से आप लोगों ने एलिमेंट को फिल कर दिया अपने DFS वाले स्टैक के अंदर। अब कुछ नहीं करना, इस स्टैक में से एक करके एलिमेंट को पॉप करते जाओ और लिख दो, आप लोगों का topological sort हो गया। तो इस तरीके से प्रिंट हो जाएगा five zero two three one four, और आप चेक करोगे तो ये एक वैलिड topological sorting है, ठीक है। हमने यहाँ पे ये वाला ही लिखा हुआ है five zero two three one four. इन दोनों में से कोई सा भी आउटपुट आ जाए फर्क नहीं पड़ता, दोनों ही वैलिड topological ordering माने जाएंगे, ठीक है। हमारे केस में ये नीचे वाला निकल के आ गया। और इस तरीके से ही आप लोगों का topological sorting काम करता है। इस तरीके से आप निकाल सकते हो यूजिंग DFS। अब इसका मैं जरा कोड करता हूँ, आप लोगों को और क्लियरली समझ में आएगा। तो ये रहा हमारा topological sorting का कोड। यहाँ पर हमारे पास नंबर ऑफ वर्टिसेस दे रखी है और साथ में हमें एडजेसेंसी लिस्ट दे रखी है which is the graph itself. तो इसके अंदर हम देखते हैं क्या करने वाला है। सबसे पहले हम बनाएंगे बुलियन विजिटेड एरे, उसके बाद हम बनाएंगे एक स्टैक। तो ये बुलियन विजिटेड एरे और जो भी हम DFS का फंक्शन लिखने वाले हैं वो पूरा का पूरा पिछले DFS वाली वीडियो जैसे रहने वाला है। बस इसके अंदर हम एक नई चीज़ ऐड कर रहे हैं विच इज दिस स्टैक, जो हमने ये स्टैक बनाया है, क्योंकि इसी के अंदर हम सारी सारी topological sorting करने वाले हैं। देखते हैं ये किस तरीके से यूज होने वाला है। तो हम उसके बाद ये फॉर लूप चलाएंगे क्योंकि अगर कुछ डिस्कनेक्टेड कंपोनेंट्स भी हैं तो वो भी कॉल हो जाएं। उसके बाद if this is not visited call DFS। तो ये रहा हमारा वो DFS वाला फंक्शन जो ये एडजेसेंसी लिस्ट ले रहा है, वर्टेक्स ले रहा है, कौन सी कॉल करानी है, देन स्टैक ले रहा है और विजिटेड बुलियन एरे ले रहा है। सबसे पहले हम इस वर्टेक्स को ट्रू मार्क कर देंगे कि ये विजिट हो चुकी है। उसके बाद इसके जितने भी नेबर हैं उन सभी के पास जाएंगे और अगर ये नेबर विजिटेड नहीं है तो इसके लिए हम DFS कॉल करा देंगे। तो ये बिल्कुल सिमिलर आपको लग रहा होगा, कोई भी डिफरेंस नहीं है। लेकिन अब जैसे ये पूरा का पूरा कॉल हो जाएगा कि इस वर्टेक्स के लिए सारी सारी नोड जो भी इसके नेबर हैं सबके लिए आपका DFS कॉल हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है कि फाइनली बस इस वर्टेक्स को स्टैक में पुश कर दो, ठीक है। इस तरीके से जब आप पुश कर रहे हो तो आप लोग ये इंश्योर कर रहे होगे कि मैंने अपने से पहले अपने उन सारे वर्टेक्स को इसमें डाल दिया जिसके जिन, जो लोग मेरे पर डिपेंडेंट होंगे, उसके बाद ही मैं अपने आप को स्टैक में डाल रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ इंश्योर हो सकती है। और फिर फाइनली जब आपने ये स्टैक में ये सब डाल दिया उसके बाद आपको क्या करना है, आपको तो ये इंटीजर एरे रिटर्न करना है which is a topological sort. आप लोगों को स्टैक तो रिटर्न करना नहीं है, तो एक एक करके स्टैक में से एलिमेंट निकालो और एक इंट एरे में डाल दो, ठीक है। तो ये मैंने वो इंट एरे बनाया है। इसके अंदर हम इस तरीके से जब तक स्टैक एम्प्टी नहीं आता तब तक हम इसके अंदर एलिमेंट को स्टैक में से पॉप कर करके डालते रहेंगे और फिर फाइनली हम इस इंट एरे को रिटर्न कर देंगे। And this is the topological sorting using DFS। I hope आप लोगों को पूरा पूरा कोड समझ में आ गया होगा। बिल्कुल सेम चीज़ जो हमने यहाँ पर डिस्कस की थी सेम चीज़ यहाँ पर हमने कोड में लिखी हुई है। तो इस तरीके से हमारा कोड काम करने वाला है। सेम टू सेम DFS है, बस यहाँ पर हमने एक स्टैक यूज़ किया है, स्टैक के अंदर पुश कर रहे हैं और फिर फाइनली हम उसी स्टैक के अंदर से एलिमेंट निकाल के अपने एरे के अंदर डाल दे रहे हैं। तो ये था topological sorting using DFS। अगली वीडियो में बात करने वाले हैं topological sorting using बीएफएस, जिसे हम कहते हैं कान्स एल्गोरिथम। वो होगा नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो को आप लोगों को पसंद आए तो जरूर लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं, बाय बाय।